लगबग दो महापूर अपरत हुए मासूम को पुलिस ने किया सकुशल बरामत जनपर बिजनोर के चानपूर छेतर में मद्या परदेश मूल के मजदूर का पुत्र लगबग दो महापूर पहले अपरत हो जाता है हैरान परेशान परिजन हर समभावित जगा पर बच्चे की तलाश करते हैं और जब बच्चे का कोई शुराग नहीं लगता तो वे पुलिस के पास जाकर अपने बच्चे को खोजने के लिए सूचना देते हैं अब घटना के लगबग दो महिने के बाद पुलिस अपरत बच्चे को सकुषल ढूंड निकालती है, बच्चे की बरामदगी से परीजनों के चैरे खुशी से खिल उठे हैं, वहीं पुलिस बच्चे से जानकारी प्राप्त कर रही है। दरसल पूरा मामला जनपर विजनोर के चांदपूर थाना छेतर का है, जहां पर 19 जुलाई को संतोज कुमार पुत्र धनपत सिंग, मेवासी, छट्टा थाना सराई, जिला समरोली, मद्या परदेश ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि चांदपूर बस स्टेंड पर उसका चा चांदपूर थाना पुलिस के द्वारा चांदपूर कस्बे सहीद, विजनोर, मेरट, मुरादबार, ठविद्वार और अन्या संबाबित इस्थानों पर बच्चे की तलास की गई, तथा DC, RB और सोसल मीडिया के माध्यम से आसपास के जनपतों को सूचना देते हुए पुलिस के द्वारा बच्चे से जानकारी की जा रही है और अगरिम कारेवाई में जुट गई देखे जनसमवाद के लिए विजवान मलिक की यह रिपोर्ट इनका एक छोटा बच्चा जो चार साल उमरका था वो 19 जुलाई को जैसा कि नोंने बताया था कि वह बस इस्टेंड पर जूस पिने गया और फिर गुमसुदा हो गया वहाँ से इसके समद्ध में थाना चांचपूर पर अवियोग पंजी किरित कर बच्चे की कलास के लिए टीमें बनाई गी टीम ने अथक प्रयास किया DCRB और पंप्लेट शपवा के आसपास के जनपदों को जो मटवाया गया टीम लगातार प्रयास कर रही थी कले बच्चा जो है चांचपूर कस्बे से ही फिना कालोनी से ही मिला चार साल का बच्चा है उसे सकुसल ब्रामत करके इनके परजनों को सुपूर्ट किया गया परजन काफी खुस है अब ये बच्चा चुकि दो महिने इसको लगबग हो गया गुंशुदा हुए ये कहां कि पर था इन परस्थितियों में था इसके पास था इसके संबन्द में विसलिट जांच कि जा रही है चोंकि बच्चा अभी ब्रामत हुआ है अब यूदा बतानी की स्थिति में नहीं है इसके बारे हम लोग प्रक्राइब कर रहे हैं कि बच्चा इतने दिनों कर कहां था इस संबन में जो आजपास के CCTV कैमरे होगा रहा है उनकी नहीं हम लोग खुड़ जोगारा तलास करा रहे हैं।